आज हम बनाएंगे सर्दियों की खास रेसिपी मूली के पराठे। दो तरह से, दोनों ही स्वाद में एक से बढ़कर एक। नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले डो बना लेते हैं। दो कप गेहूं का आटा और एक छोटी चम्मच ऑयल, आधा छोटी चम्मच नमक या स्वाद अनुसार। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर सॉफ्ट डो बनाएंगे, जैसा कि आप रोज़ाना पराठों के लिए बनाते हैं। थोड़ा सा ऑयल डालकर इसे मल लेते हैं। आटा गूंथ कर तैयार कर लिया। सॉफ्ट आटा है और इतना आटा गूंथने में पूरा एक कप पानी लग गया है। इसे ढककर 20 मिनट के लिए रख देंगे, ये सेट हो जाएगा और तब तक हम स्टफिंग बना लेते हैं। ये तीन मूली वज़न में ये 500 ग्राम है। मूली को छील लिया, धोकर सुखा कर ले लिया है। अब इसे ग्रेट करना है। इसमें एक और थोड़ी सी मोटी है और एक और थोड़ी सी बारीक है, तो हम बारीक वाले में ग्रेट करेंगे। मूली के पराठे बनाने हैं तो मूली थोड़ी सी मोटी लाएं, क्योंकि इसमें पल्प अच्छा निकलता है और ये टेस्टी भी ज़्यादा होती है। सारी मूली ग्रेट हो गई। मूली के अंदर जूस बहुत ज़्यादा होता है। ये देखिए कितना जूस, इसे हमें हटाना है। इसके लिए हमें मूली को निचोड़ना पड़ेगा। हाथ से भी निचोड़ सकते हैं और कपड़े में डाल करके भी निचोड़ सकते हैं। कपड़े में डालकर निचोड़ लें तो ये ज़्यादा अच्छे तरीके से निचोड़ जाती है। हाथ से दबाया नहीं है और फिर भी देखिए कैसे जूस निकल रहा है। तो इसको आप थोड़ा सा दबाना शुरू करते हैं। देखिए कितना सारा है। इसे आप चाहे तो काला नमक, भुना जीरा डालकर पी सकते हैं। ये डाइजेशन में बहुत हेल्प करता है। और इस मूली को निकालते हैं एक प्याले में। देखिए कितनी अच्छी हो गई, एकदम से ड्राई ड्राई सी। अब इसके अंदर मसाले मिलाते हैं। दो हरे मिर्च बारीक कटे हुए, बीज हटा दिए हैं ताकि ज़्यादा तीखे ना लगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट कर लिया है। चौथाई छोटी चम्मच जीरा, थोड़ा सा क्रश कर लेते हैं, टेस्ट ज़्यादा आएगा। एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन, इसे भी थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। क्रश करने से खुशबू और टेस्ट दोनों बढ़ जाते हैं। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च। ज़्यादा तीखा खाना पसंद करें तो ज़्यादा डाल सकते हैं। आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। इसकी जगह आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और चाट मसाला डालें तो नमक थोड़ा सा कम डालें।
और ये हमने मूली के पत्ते जो छोटे-छोटे नरम नरम थे वो बारीक काट कर ले लिए हैं, तो ये लगभग आधा कप और तीन चार टेबल स्पून हरा धनिया। अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है, नमक सबसे बाद में डालेंगे क्योंकि नमक डालने से मूली फिर से पानी छोड़ने लग जाएगी। डो को रखे भी बीस मिनट हो गए हैं, ये भी सेट होकर तैयार है। थोड़ा सा हाथ पर Oil लेंगे और इसे थोड़ा सा मसल लेंगे। और अब देखिए कितना स्मूथ अच्छा डो बनकर तैयार हो गया। अब पराठे बनाना शुरू करते हैं। स्टफिंग में अभी तक हमने नमक नहीं डाला था, तो ये नमक तीन चौथाई छोटी चम्मच या स्वाद अनुसार। पराठे बनाने के लिए थोड़ा सा आटा निकाल लेंगे। छोटे या बड़े पराठे आप अपनी पसंद से बना सकते हैं। मैं मीडियम साइज का बना रही हूँ। और इसको इस तरीके से पेड़ा जैसा बना लिया गोल करके। अब इसे सूखे आटे में लपेटा और चकले पर रखा। थोड़ा छोटे साइज का मोटा सा बेल लिया, ये इतना बड़ा। और अब इसके अंदर रखी थोड़ी सी स्टफिंग, लगभग दो तीन चम्मच स्टफिंग रख देंगे। स्टफिंग आप अपनी पसंद से थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मत रखिए क्योंकि फिर पराठा बेलना मुश्किल हो जाएगा। और इस स्टफिंग को बंद कर देंगे। आटे को वापस दबा दिया ताकि स्टफिंग इसके अंदर एक जैसी फैल जाए। और अब इसे सूखे आटे में लपेटेंगे। थोड़ा सा हाथ से इस तरीके से बढ़ा लेंगे। हाथ से बढ़ा लें तो पराठा फटता नहीं है। थोड़ा सा सूखा आटा और लगा लिया और चकले पर रख के हाथ से और दबा दिया। अब इसको हल्के हाथ से बेलेंगे। अगर पराठा चिपकने लगे तो सूखा आटा इस तरीके से डाल सकते हैं इसके ऊपर, क्योंकि मूली में बहुत ज़्यादा रस होता है। हमने बहुत सारा रस इसका निकाल दिया है, लेकिन फिर भी इसके अंदर है तो वो जल्दी से चिपकने लग जाता है। और ये देखिए, ये हमारा पराठा बिलकर हो गया तैयार। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, ऐसा मोटा पराठा बेलना है। और इसके ऊपर जो आटा है ना, उसको आप इस तरीके से झड़ा दीजिए। पराठे सेकने के लिए तवा हमने पहले से ही गरम कर लिया है। तवे पर पहले थोड़ा सा Oil लगा लें तो पराठा चिपकता नहीं है। और अब इसे सेकने के लिए डालते हैं। हम ये पराठे दो तरीके से भरकर बनाएंगे। तो पहला तरीका एकदम सादा, जैसा कि हम सभी पराठे बनाते हैं। ये ऊपर से थोड़ा सा कलर में डार्क होने लगा है, पलट देते हैं इसे। हल्का सा सिक गया इधर। अब दूसरी ओर भी हल्की ब्राउन चित्ती आने तक सिकने देंगे। अब इस सरफेस पर थोड़ा सा तेल लगा देंगे। मूली के पराठे तेल के ज़्यादा अच्छे लगते हैं।
पलटते हैं और थोड़ा सा तेल इधर भी लगा देते हैं। अब इसे हल्के हाथ से दबा दबा कर दोनों ओर अच्छी गोल्डन चित्ती आने तक सेक लेंगे। इसे आप मीडियम फ्लेम पर ही सेकिए, बहुत अच्छा बनेगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ये पराठा अच्छा सा फूल रहा है। देखिए कितना अच्छा पराठा सीख रहा है। उतार लेते हैं इसे तवे से। तो दूसरे पराठे के लिए भी बिल्कुल उसी तरीके से स्टफिंग भरी, बेल लिया। ये पराठे हमने सेक कर तैयार कर लिए। अब दूसरे तरीके से भरकर पराठे बनाते हैं। इसके लिए भी हमने उतना ही आटा तोड़ लिया जितना कि पहले पराठे बनाए थे, लेकिन इस लोई में से अब हम दो टुकड़े करेंगे बराबर के और इन दोनों को गोल कर लेंगे और पेड़ा बना लेंगे। इसे अलग रख देते हैं। दूसरा पेड़ा उठा लेते हैं और आटा लगा के उसी तरीके से रोटी जैसा पतला बेल लेते हैं। ये चपाती के जैसा ही पतला बेल लिया है मैंने और इसे मैं एक प्लेट में रख देती हूँ। दूसरा बेल लेती हूँ। ये दोनों बेल लिए हमने। अब एक रोटी के ऊपर हम थोड़ी सी स्टफिंग रख लेंगे और पतली पतली सी फैला लेंगे इसे। ये जो दूसरी तरीके से बना रहे हैं ये पराठे बिल्कुल फटते नहीं हैं और बहुत आसान होता है इन्हें बनाना, और स्टफिंग भी आप थोड़ी ज़्यादा भर सकते हैं। अब इसके ऊपर ये दूसरा पराठा ऐसे रख देंगे और हाथ से दबा देंगे, किनारे चिपका देंगे। थोड़ा सा इसे बेल भी देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है क्योंकि हमने पहले से ही पतली रोटी बेली थी, बस थोड़ा सा। ये हो गया तैयार। अब इसे सेकते हैं। सेकने के लिए तवे पर डाल दिया। बिल्कुल वैसे ही सेकना है जैसे हमने पहले वाले पराठे सेके थे। और जब तक ये सिकता है हम दूसरा पराठा बेल कर तैयार कर लेंगे। इसका कलर हल्का सा ऊपर से डार्क हो गया है, ये नीचे से सिक गया है, इसे पलट देते हैं। और अब दूसरी ओर से भी हल्का चित्ती आने तक सिकने देंगे। थोड़ा सा तेल लगा देते हैं इधर और इसे पलट देते हैं। इधर भी तेल लगा देंगे और बिल्कुल उसी तरीके से इसे हल्का हल्का किनारे से दबाते हुए दोनों ओर अच्छी गोल्डन चित्ती आने तक सेक लेंगे। फ्लेम का ध्यान रखेंगे, फ्लेम ज़्यादा तेज़ नहीं होनी चाहिए, मीडियम रखेंगे। अगर कभी आपको लग रहा है कि पराठा बहुत धीरे सिक रहा है तो आप तेज़ कर लीजिए फ्लेम को। और ये देखिए दोनों ओर से बढ़िया एकदम गोल्डन सिक्के तैयार है। इसे भी उतार कर रखते हैं। ये पराठे तैयार हो गए। इतने डो से छः से सात पराठे बन जाएंगे। मूली के गर्मा-गर्म पराठे तैयार हैं।
इनके साथ परोसते हैं आम का अचार, हींग वाला खास अचार है, और ये दही। ये पराठे गर्मा गर्म बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इन्हें आप चटनी, अचार, दही, रायता किसी के भी साथ परोस सकते हैं। बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। मूली का पानी अच्छी तरह से निचोड़ दीजिए, स्टफिंग को पूरी तरीके से बंद कीजिए, हाथ से दबाइए और हल्के हाथ से बेलिए। हमने दो तरीके से पराठे बनाए हैं, जिस तरीके से आपको आसान लगे उस तरीके से बनाइए। सेकते समय फ्लेम को मीडियम रखिए, बहुत ही खस्ता पराठे बनकर तैयार होंगे। तो आप ये पराठे बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।